हेलो साथियों, नमस्कार, मैं राजेश। दोस्तों, हम हाजिर हैं आप सबके सामने घटना चक्र की अगली प्रैक्टिस सेट लेकर। आज की ये हमारी प्रैक्टिस सेट मेरे भाई सातवीं प्रैक्टिस सेट है, सामान्य हिंदी की प्रैक्टिस सेट। आपका जो एग्जाम होने वाला है R O A R O prelims 2024 का, उसी के लिए घटना चक्र की हमारी सातवीं प्रैक्टिस सेट सामान्य हिंदी की है। साथियों, इसके पहले हम लोग छः प्रैक्टिस सेट सामान्य हिंदी का और पांच प्रैक्टिस सेट जो है ये जीएस का घटना चक्र वाली कर लिए हैं। आज की हमारी घटना चक्र की ये सातवीं प्रैक्टिस सेट बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसके बारे में हम लोग कल्पना नहीं कर सकते हैं। बहुत से साथियों का मेरे भाई ये सवाल था, सर ये जो प्रैक्टिस सेट करवा रहे हैं घटना चक्र की, इससे कितना फ़ायदा हो सकता है? तो मेरे भाई देखें, क्योंकि घटना चक्र ही ऐसी महत्वपूर्ण संस्था है जो ऐसे प्रश्नों को बनाती है जिनमें पहला नंबर रिपीटिशन के आधार पर प्रश्न बनता है, जो आयोग में कई कई बार रिपीट हुए हैं, ऐसे प्रश्नों को डाला जाता है। और दूसरा नंबर इन्हीं के आधार पर, रिपीटिशन के आधार पर कुछ नए प्रश्न बनते हैं। इन्हीं सब के आधार पर मेरे भाई प्रैक्टिस सेट बनाई जाती है। और इस ऐसे प्रैक्टिस सेट को जब आप करेंगे तो देखेंगे कि आप जो है कितने पानी में हैं, आप कितना प्रश्न कर ले रहे हैं, ऐसी प्रमाणिक संस्था का कंटेंट में आप कितने मतलब किस हद तक कर ले रहे हैं, कितने पानी में हैं, आपकी किस लेवल से आप पढ़े हैं, ये चीज़ें आपको क्लियर होगा। तो साथियों, जब आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस किए रहेंगे तो होगा का, इससे आप जो है मानसिक स्थिति से मजबूत रहेंगे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा। किसी भी स्टूडेंट का जब कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा रहता है मेरे भाई, तो उसके जो है दुविधा वाले प्रश्न होते हैं एग्जाम हॉल में ना, तो वो भी सही होने लगते हैं। जो भी स्टूडेंट दुविधा वाला प्रश्न को ज़्यादातर सही कर ले जाता है वो सिलेक्शन के सबसे करीब होता है। तो चलिए हम लोग आज की हमारी महत्वपूर्ण ये प्रैक्टिस सेट, सातवीं प्रैक्टिस सेट देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा क्या है? तो साथियों, अगर आपको ज़रा सा भी मतलब हमारा अगर वीडियो अच्छा लगे, आप हमारा सपोर्ट ज़रा सा भी करना चाहते हैं तो वीडियो को साथियों लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए हम लोग देखते हैं पहला प्रश्न हमारा सामान्य हिंदी का हमारा ये प्रैक्टिस सेट है, और जिसमें आप सबको पता ही है R O A R O में जो सामान्य हिंदी का है वो छः टॉपिक से प्रश्न पूछा जाता है। हर एक टॉपिक से दस प्रश्न, कुल साठ क्वेश्चन आते हैं। अगर हमारी तैयारी अच्छी है, ये कैसे आके अगर हम पचास प्लस के हमारा क्वेश्चन सही हो रहा है तो इसकी मतलब हमारी तैयारी अच्छी है, हम इसके करीब हैं। चलें हम लोग देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या है सामान्य हिंदी का। देखें हमारा जो पहला प्रश्न है ये कह रहा है साथियों विलोम से है। पहला हमारा विलोम से है, कह रहा है अनिवार्य। अनिवार्य शब्द का विपरीत अर्थ क्या है, यानी अनिवार्य का विलोम पूछा जा रहा है साथियों। अनिवार्य का मतलब होता है एक ही रास्ता, आपके पास कोई विकल्प नहीं है, तो अनिवार्य का मतलब ये होगा। तो इसका उल्टा यानी विपरीत अर्थ ऐच्छिक हो जाएगा मेरे भाई, अपनी इच्छा अनुसार चाहे जितना हम विकल्प बना लें। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अनिवार्य का विलोम ऐच्छिक हो जाएगा। अब यहाँ जो ये सब दिया है अनावश्यक का तो आवश्यक हो जाएगा, और ये और आवश्यक का विलोम अनावश्यक हो जाएगा, ये सब एक दूसरे के विलोम है, लेकिन अनिवार्य का विलोम ऐच्छिक है। एक चीज़ याद रखना विलोम के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है, जिस अगर आपको तत्सम में पूछा है तो आपको तत्सम में ही विलोम बताना है, और आप तद्भव में पूछा है तो उसका विलोम तद्भव में ही बताना होगा। तो ये चीज़ याद रखना, ये नहीं कि हम भी सिर्फ अर्थ उल्टा कर दे तो विलोम हो जाए, ऐसा नहीं होता। अब दूसरा हम लोग देखें, देखें दूसरा कह रहा है मेरे भाई रिजु। रिजु का विलोम क्या होगा? रिजु का आप लोग बहुत ही अच्छी तरह जानते हैं। रिजु का मतलब होता है मेरे भाई सरल। क्या होता है? सरल। तो इसका मतलब ये नहीं कि हम कठिन कर दें तो इसका ये विलोम हो जाएगा। तो ये रिजु जिस भाषा में पूछा गया है उसी, जिस शब्द में पूछा गया है उसी में, तो रिजु का मेरे भाई जो विलोम होगा वो हो जाएगा यहाँ पर ये वक्र, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा रिजु का विलोम वक्र। आगे देखिए हम लोग यहाँ सरल का आप लोग पता चाहें तो सरल का कठिन हो जाएगा, सीधा का यहाँ पता करना चाहें तो सीधा का उल्टा हो जाता है। आगे देखें हम लोग तीसरे का, कल्पित। कल्पित का विलोम क्या है? कल्पित मेरे भाई ये कल्पना से बना हुआ है, तो इसका विलोम यथार्थ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ये यथार्थ। और ये यहाँ जो बी है कल्पना युक्त, तो इसका विलोम अगर हम लोग करेंगे तो कल्पनाहीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये हो जाए। और ये प्राकृतिक का अगर हम लोग विलोम करना चाहें तो इसका विलोम कृत्रिम हो जाएगा, कृत्रिम या संश्लेषित ही हो जाएगा। तो फिलहाल कल्पित का विलोम यथार्थ, ऑप्शन नंबर सी। चौथे का हम लोग देखें, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न, क्या कह रहा है? तिमिर। ये कई पूछा भी गया है आपके एग्जाम में। तिमिर शब्द का विलोम क्या है? तो तिमिर का मेरे भाई मतलब होता है अंधकार। आप लोग अगर किसी भी शब्द का अर्थ जानते रहेंगे तो आपको विलोम बताने में जरा सा भी परेशानी नहीं होगी। तो तिमिर का मतलब अंधकार, इसका विलोम बताना है तो प्रकाश यानी आलोक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आलोक। तो यहाँ रंगीन और रंगहीन एक दूसरे के ये उल्टे हैं, इन पर ध्यान न दीजिए, फिलहाल तिमिर का विलोम आलोक है। अब देखें यहाँ पांचवें में, पांचवें मेरे भाई कह रहा है धृष्ट। धृष्ट का मतलब ये होता है उदंड, बहुत मतलब बदमाशी, बदमाश किस्म का। तो धृष्ट का विलोम हो जाता है मेरे भाई विनम्र, यानी विनम्र वाला, ऑप्शन नंबर बी हो गया इसका। तो आगे देखें, छठवें में पूछा जा रहा है कि नैसर्गिक, नैसर्गिक का विलोम क्या है। नैसर्गिक का एक दूसरा नाम है मेरे भाई प्राकृतिक, जिसको हम लोग इंग्लिश में नेचुरल बोलते हैं। तो नैसर्गिक का दूसरा नाम प्राकृतिक है, लेकिन हमें पर्यायवाची नहीं बल्कि विलोम पूछ रहा है। तो नैसर्गिक का विलोम मेरे भाई पहले ही मैं बताया कृत्रिम होता है, और कृत्रिम का एक दूसरा नाम होता है संश्लेषित। अगर कृत्रिम नहीं है तो आप लोग संश्लेषित लगा सकते हैं, फिलहाल कृत्रिम है तो इसका उत्तर कृत्रिम ही होगा, ऑप्शन नंबर बी। आगे चले देखते हैं सातवें में, परिश्रम। परिश्रम शब्द का विलोम क्या होगा। तो मेरे भाई सिंपल सी बात, परिश्रम का जो भी यहाँ दिया है आश्रय, विश्रांत, विश्रम, विश्राम, तो यहाँ विश्राम होगा, ऑप्शन नंबर बी यही सही है इसका, विश्राम। आगे देखें, देखें क्या है आठवें में, सूक्ष्म। देखें यहाँ हमें एक चीज़ जानने को मिलेगा, सूक्ष्म। सूक्ष्म का मतलब मेरे भाई ये होता है छोटा, बहुत छोटा। तो ऐसा नहीं कि हम लोग बड़ा लगा देंगे इसका उत्तर बड़ा हो जाए, क्योंकि ये जिस मैंने पहले कहा ना आपको तत्सम में पूछा है तो तत्सम में ही उसका विलोम भी होना चाहिए। तद्भव में अगर शब्द है तो उसका विलोम भी तद्भव में ही होना चाहिए। इसलिए सूक्ष्म का मेरे भाई विलोम यहाँ स्थूल होता है। स्थूल का मतलब भारी या बड़ा, ये हो जाएगा। और यहाँ संक्षिप्त दिया है तो संक्षिप्त तो होगा नहीं यहाँ पर, ये विशिष्ट ये सब पे ध्यान न दीजिए, इसका ऑप्शन ये स्थूल होगा। नौवें में हम लोग देखें, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है। मेरे भाई चार ऑप्शन में चार जोड़े दिए गए हैं, किसमें शब्द और विलोम ठीक नहीं है, त्रुटिपूर्ण है, उसी को हमें पकड़ना है। तो देखें यहाँ पर मेरे भाई नौवें में जो हमसे पूछा जा रहा है, अपेक्षा का उपेक्षा होता है, ये तो सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं नौवें में। अब यहाँ अग्रज का अनुज होता है, अग्रज मतलब बड़ा, अनुज मतलब छोटा, ये भी सही है एक दूसरे के। आदान प्रदान ये भी एक दूसरे को विलोम है। यहाँ जो मेरे भाई उन्नत या अवनत दे दिया है ये यहाँ पर गलत है। उन्नत का विलोम अवगत नहीं होता है मेरे भाई, अवगत की जगह यहाँ पर हमें होता है कि जैसे उन्नत यहाँ पूछा जा रहा है तो अवनत होगा, अवगत नहीं, क्या अवनत, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर। यानी अब हमें त्रुटिपूर्ण पूछा है, गलत कौन सा था, तो गलत सी था। क्यों गलत था कि उन्नत का विलोम अवगत नहीं बल्कि अवनत होगा। आगे देखें दसवें में, देखें दसवें में क्या पूछ रहा है हमसे, निम्नलिखित युग्मों में से विलोम की दृष्टि से एक शब्द युग्म अशुद्ध है। फिर वही पूछा है, चार में से तीन सही हैं, एक गलत है, उसी अशुद्ध वाले को हमें पकड़ना है। क्या है मेरे भाई? उन्मुख विमुख। यहाँ पर उन्मुख का उल्टा विमुख होता है, ये तो सही है अपनी जगह पे। रित का विलोम अनृत यहाँ पर दिया है, तो ये भी सही है, रित का अनृत होता है। मंद का मेरे भाई, मंद मतलब स्लो, द्रुत मतलब तेज, ये भी सही है अपनी जगह पे। यानी जब तीन सही हैं, ये हमें क्लियर है, तो इसका मतलब यही सी वाला यहाँ पर गलत है। क्यों गलत है यहाँ पर मेरे भाई? यहाँ गत का जो विलोम होता है आगत होता है, अनागत नहीं। तो गत का विलोम आगत ये होता है, तो इसलिए यह गलत था, तो हमने गलत बता दिया। अब देखें ग्यारह वाले प्रश्न से हमारे जो है अब पर्यायवाची शब्द स्टार्ट हो रहे हैं, क्योंकि दस दस प्रश्न होते हैं हर एक टॉपिक से, दस प्रश्न साठ क्वेश्चन होते हैं। दसवां में क्या है मेरे भाई, ग्यारहवें में कौन सा शब्द अही का पर्यायवाची नहीं है? तो अही मेरे भाई यह सर्प का पर्यायवाची होता है। किसका? सांप या सर्प का। जैसे सांप, सर्प, भुजंग, उरी, ये सब सांप के पर्यायवाची होते हैं। तो यहाँ पर उरग हो गया, सरीसृप हो गया, पवनाश हो गया, ये सब सर्प के पर्यायवाची हैं। यहाँ जो सिंदूर दिया है मेरे भाई, सिंदूर ये जो है यह हाथी का पर्यायवाची है। सिंदूर नहीं वो लगाने वाला, सिंदूर है, तो ये हाथी के पर्यायवाची में आता है। अगर आपसे ऐसे सिंदूजा दे दे, अगर ऐसे सिंदूजा, तो सिंदूजा लक्ष्मी का पर्यायवाची होता है। तो यहाँ कंफ्यूज ना होइएगा सिंदूर और सिंदूजा में, सिंदूर हाथी का और सिंदूजा लक्ष्मी का पर्यायवाची होता है। आगे बढ़े हम लोग, देखें बारह मेरे भाई पूछ रहा है टीका शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? टीका शब्द का पर्यायवाची, तो टीका शब्द का पर्यायवाची मेरे भाई व्याख्या, क्या व्याख्या होता है, ऑप्शन नंबर ए। जैसे मैं जब यहाँ आईएएस की कोचिंग करने आया था, तो जब मैं सबसे पहले कोचिंग जा गया, मतलब ज्वाइन किया था, तो सबसे आगे बैठता था, थोड़ा मैं हमेशा बोलता रहता था, तो सर हमारा नाम दे दिए थे टीकाकार। तो एक दिन सर से मैं पूछा, सर टीकाकार का मतलब क्या होता है? कहा आप हर बात को व्याख्या करने लगते हो, इसलिए आपका नाम टीकाकार रख दिया गया है। तो वही हमें याद आया, टीका से का मतलब होता है व्याख्या, टीकाकार अगर रहे तो व्याख्याकार हो जाएगा। तो यहाँ ए हमारा उत्तर होगा। तेरह में देखें, देखें तेरह में क्या दिया है, पत्थर। पत्थर का पर्यायवाची नहीं है, तो नहीं पूछ रहा है, यहाँ हम लोग जरूर ध्यान दें, क्योंकि छोटे क्वेश्चन में ये नहीं शब्द घुसा देता है तो उसका हमें समझ में नहीं आता है, हम लोग आता हुआ प्रश्न को गलत कर देते हैं। बहुत से लोग गलत करते हैं, अच्छे अच्छे लोग गलती कर देते हैं ये। तो पत्थर का पर्यायवाची मेरे भाई पाहन, पाषाण, उपल, ये सब आते हैं, ये सब पत्थर के पर्यायवाची। लेकिन यहाँ उरग जो दे दिया है साथियों, ये पत्थर के पर्यायवाची में जो उरग है, ये उरग पत्थर का पर्यायवाची नहीं है, ये उरग सांप के पर्यायवाची है, सर्प के पर्यायवाची, ये याद रखिएगा। सर्प, भुजंग, पवनाश, ये सब। अब देखिए हम लोग चौदह में बहुत ही बेहतरीन प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, देखें। ये मिलिंद, मिलिंद शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो मिलिंद मतलब ये होता मेरे भाई भंवरा, भंवरा का पर्यायवाची जैसे भ्रमर होता है, अली होता है, षटपद होता है, ये सब भंवरे के पर्यायवाची हैं। तो मिलिंद का पर्यायवाची ये भ्रमर होगा, जबकि भुजंग ये किसका है? ये सर्प का पर्यायवाची है। और ये कगार जो है ये किनारा का पर्यायवाची है। और यहाँ सरिता दे दिया है, ये तो नदी का पर्यायवाची है। तो हर एक चीज़ों को याद रखेंगे, क्योंकि चीज़ों को हर एक ऑप्शन को अगर हम क्लियर करते चलेंगे तो आपकी पढ़ने की जो प्रोडक्टिविटी है वो चार गुना बढ़ सकती है। सिर्फ उत्तर बता देने से काम नहीं चलेगा, ऑप्शन को क्लियर करना सबसे बड़ी बात होती है। आगे देखें हम लोग पंद्रह में, देखें अब पंद्रह में क्या पूछा जा रहा है साथियों, लालसा। लालसा का मतलब इच्छा होती है मेरे भाई। लालसा शब्द के दो पर्यायवाची हैं। तो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ बल आकांक्षा है लेकिन बल नहीं है, इच्छा तो है लेकिन बल नहीं है, आकांक्षा तो है लेकिन निराशा नहीं है। यहाँ पर इच्छा आकांक्षा दोनों लालसा के पर्यायवाची हैं, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सत्य होगा पंद्रह का। सोलह में देखें, देखें यहाँ वृक्ष, वृक्ष शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो वृक्ष पर्यायवाची शब्द मेरे भाई पादप होता है और पेड़ हो जाता है, प्रसून हो जाता है, ये सब जो है इसके पर्यायवाची होते हैं। लेकिन यहाँ पर साथियों ये वृक्ष शब्द का पर्यायवाची पूछ रहा है तो यहाँ पादप हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यही वृक्ष का पर्यायवाची में आएगा पादप। आप लोग एक ही चीज़ यहाँ देख रहे हो, प्रसून लिखा है, प्रसून मेरे भाई फूल के पर्यायवाची होते हैं। और यहाँ जो पादप, पादप तो दिया है पेड़ का ही है, ये सोना का पर्यायवाची है, वो गोल्ड वाले की बात कर रहा है। तो ये चीज़ याद रखेंगे हम लोग। तो चले हम लोग अगले प्रश्न पे देखते हैं क्या पूछा जा रहा है हमसे। सत्रहवें वाले प्रश्न में, सत्रहवें प्रश्न पूछ रहा है मेरे भाई, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सरोवर के पर्यायवाची शब्द नहीं है? सरोवर का मतलब मेरे भाई तालाब होता है, तालाब का पर्यायवाची शब्द है ये सरोवर। तो सरोवर शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो सरोवर में मेरे भाई ये सर भी आता है, तड़ाग भी आता है, जलाशय भी आता है, लेकिन ये शतदल नहीं आता है। तो ऑप्शन नंबर बी ये सरोवर का पर्यायवाची नहीं है। शतदल मेरे भाई ये कमल का पर्यायवाची है, कमल। तो ये आप याद रखिए कि जो कमल वाली पार्टी है भाजपा, इसमें बहुत जल्दी शतदल यानी सैकड़ों दल हो जाएंगे, क्योंकि ये छोटी-छोटी पार्टियों को निगल रहे हैं। तो यहाँ से ये चीज़ याद रखेंगे तो याद हो जाएगा। तो शतदल। आगे देखें, इनमें से कौन सा शब्द शिव का पर्यायवाची नहीं है? तो नहीं है तो इसका मतलब कौन सा शिव का पर्यायवाची नहीं है? तो शिव में मेरे भाई भोले, शंकर, महादेव, कामरी, सोमेश्वर, अंतक, ये शब्द शिव के पर्यायवाची में आते हैं। लेकिन यहाँ जो विशिख है मेरे भाई, विशिख ये तीर के पर्यायवाची होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यही शिव का पर्यायवाची नहीं है, अठारह का हो जाएगा। आगे बढ़े उन्नीस। साथियों, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा पर्यायवाची की दृष्टि से सही नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है पर्यायवाची की दृष्टि से, इसी को हमें बताना है। तो देखें, विभु सर्वव्यापक, ये भी एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, सही है, लेकिन हमें कह रहा है कौन सा सही नहीं है, गलत है, उसको बताना है। वनिता स्त्री का पर्यायवाची होता है, वनिता स्त्री ये सब होते हैं। विशिख मैं पहले ही ऊपर बता दिया, ये बाण या तीर के पर्यायवाची होते हैं। यहाँ जो ऑप्शन नंबर डी हमारा अब सत्य होगा, क्योंकि तीन क्लियर हो गया, तीन तो सही हैं, ये गड़बड़ी यहाँ चौथे में हो सकती है। अंशुमाली रविसुत का पर्यायवाची नहीं है साथियों, यहाँ पर अंशुमाली जो है ये, ये सूर्य का पर्यायवाची है, और रविसुत तो आपको सबको पता है, रविसुत ये घोड़ा का पर्यायवाची है। तो यहाँ पर ये एक तरफ सूर्य एक तरफ घोड़ा, यही गलत है, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़े हम लोग बीसवें में, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन पर्यायवाची के दृष्टि से सही नहीं है? तो फिर सही नहीं है इसे पूछा जा रहा है। देखें, सफरी का मतलब मछली होता है, सफरी, मतली, ये सब जो है ये मछली के पर्यायवाची में आ जाए, सही है। सौदामिनी ये बिजली का पर्यायवाची है, इसमें सौदामिनी, क्षण प्रभा, ये भी सही है अपनी जगह पे। पन्नग सर्प का पर्यायवाची होता है, सर्प, भुजंग, पन्नग, पवनाश, ये सब सही है। ये त्रिदेव हाटक, यानी तीन हमें क्लियर हो गया, ये तीन तो नहीं होंगे, तो हम लोग आंख मूंद कर ये डी वाले पे लगा देंगे, हमारा उत्तर यही होगा। तो ये जो त्रिदेव है मेरे भाई, ये त्रिदेव किसका पर्यायवाची होता है? त्रिदेव के बारे में आप सबको पता है, यहाँ हाटक तो यहाँ सोना हो गया, ये हाटक यहाँ तो सोना हो गया। और त्रिदेव का पर्यायवाची में जैसे ये स्वर्ग होता है, तो ये स्वर्ग का पर्यायवाची है त्रिदेव, त्रिदेव। तो एक तरफ स्वर्ग और एक तरफ सोना, तो ये दोनों अलग हैं, ऑप्शन डी हमारा सही है, यानी यही गलत था। इक्कीस में देखते हैं, जो वाणी के द्वारा व्यक्त न किया जा सके। अब देखें हमारा अनेक शब्दों का एक शब्द आ गया, अनेक शब्द दिए रहेंगे तो उसके लिए हमें एक शब्द जो है बताना होगा। तो जो वाणी द्वारा न व्यक्त किया जा सके उसके लिए एक शब्द क्या कहा जाता है? तो उसके लिए यहाँ कई शब्द दिए हैं मेरे भाई, इन सब पे ध्यान न देते हुए आप एक चीज़ याद रखिए, अनिर्वचनीय। अनिर्वचनीय मतलब क्या? जो वाणी के द्वारा व्यक्त न किया जा सके। और यहाँ रहस्य तो मतलब कोई छुपा हुआ राज्य हो जाता है, मतलब छुपी हुई बात, ये सब हो जाएगा, तो यहाँ ये सब नहीं होंगे इसके।
देखें बाईस में, जिसका शत्रु जन्मा ही न हो उसके लिए क्या कहा जाता है? तो उसके लिए अजात शत्रु कहा जाता है। इसी तरह का एक शत्रुघ्न आएगा मेरे भाई। तो शत्रुघ्न मतलब ये होता है कि शत्रुओं का नाश विनाश करने वाला, तो ये नहीं है। तो फिलहाल यहाँ जिसका शत्रु ही न जन्मा हो या जो जिसका कोई शत्रु न हो तो उसके लिए अजात शत्रु लगा देंगे आप। तो अजय का मतलब जिसे जीता न जा सके, ये हो जाएगा यहाँ पर बाईसवां में हमारा। और यहाँ पर हम लोग चलते हैं, देखते हैं तेईसवां में क्या है। जिसमें धैर्य न हो, जिसमें धैर्य न हो उसके लिए एक शब्द क्या कहा जाता है? अधीर। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा अधीर। आगे देखें हम लोग चौबीस में, जो उपकार को न मानता हो, जो उपकार को न मानता हो मेरे भाई उसके लिए क्या? कृतघ्न। ऑप्शन नंबर ए यही उत्तर होगा। और जो उपकार को मानता हो उसके लिए कृतज्ञ, ये दोनों उल्टे होते हैं एक दूसरे के। तो यहाँ न मानने वाले में तब कृतघ्न हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखें पच्चीस में, जिसके सिर पर चंद्र हो उसके लिए एक शब्द क्या है? तो मेरे भाई सीधी सी बात, जिसके सिर पर चंद्र हो चंद्रशेखर। तो यहाँ कई सारे तोड़ मरोड़ का वर्ड दिए हैं, तो यहाँ पर इस पर आप लोगों को ध्यान नहीं देना, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। तो सीधा याद रखिए, जिसके सिर पर चंद्र हो चंद्रशेखर। छब्बीस देखते हैं, किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला, किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला को क्या कहते हैं मेरे भाई? जिगीषु। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जिगीषु। आगे देखें सत्ताईस में, सत्ताईस में मेरे भाई निरामिष। निरामिष का मतलब होता है जो मांस न खाता हो, तो जो मांस नहीं खाता है उसके लिए प्रयोग किया जाता है। जो मांस खाता है उसके लिए सामिष हो जाता है। क्या? सामिष। तो याद रखिए दोनों शब्द को, निर जिसमें लग गया वो नेगेटिव को दर्शा रहा है, नहीं खाता है, और जिसमें स लग गया है वो पॉजिटिव को दर्शा रहा है, यानी जो मांस खाता हो। आगे देखें हम लोग अट्ठाईस में क्या कह रहा है इसमें, प्रत्युत्पन्न मति। प्रत्युत्पन्न मति का मतलब मेरे भाई ये होता है जो तत्काल सोच समझकर उत्तर दे दे ऑन स्पॉट, तो उसे प्रत्युत्पन्न मति कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ये कहाँ किस में है, जो तत्काल सोच समझकर उत्तर दे सके, तो ये हो गया हमारा ये डी। आगे देखें, उन्नीस में क्या कह रहा है मेरे भाई, उन, उन, ट्वेंटी नाइन में उनतीस, युद्ध की इच्छा रखने वाला, युद्ध की इच्छा रखने वाला जो होता है उसके लिए, तो यहाँ युयुत्सु, योद्धा तो मेरे भाई जो युद्ध करता हो उसके लिए होता है, युद्ध में वीर प्राप्त करने वाले को युद्धवीर कहा जाएगा, और युद्धरत मतलब ये तो है नहीं यहाँ पर, तो यहाँ युयुत्सु क्या हो जाएगा, युद्ध की इच्छा रखने वाला। तीसरा, तीस वाला हम लोग देखें, इसमें क्या कह रहा है, देहरी पर, देहरी एक तरह का आप दीवार सोच सकते हैं, देहरी पर रंगों से बनाई गई जो चित्रकारी होती है उसके लिए एक शब्द क्या है मेरे भाई, अल्पना। यहाँ संकल्पना दिया है तो संकल्पना नहीं अल्पना होगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो यहाँ कुछ लोग चित्रांकन लगा देंगे, ये नहीं होगा। आगे बढ़ें इकतीस में, निम्नलिखित में से शलाका, शलाका का तद्भव देखें। अब हमारा तद्भव तत्सम आ गया। तद्भव तत्सम आपको अच्छी तरह से पता होगा मेरे भाई। तद्भव क्या होता है कि वे शब्द जो संस्कृत से हिंदी में आए और हिंदी में आकर थोड़ा सा बदल गए, थोड़ा सा उनमें डिस्टरबेंस आ गया, तो उसको हम तद्भव कहते हैं। और जो शब्द संस्कृत से सीधे हिंदी में आए और आकर वैसे जैसे संस्कृत में प्रयोग होते थे वैसे हिंदी में प्रयोग हो रहे हैं, तो उन्हें हम तत्सम बोलते हैं। तो ये चीज़ क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं इकतीस से देखते हैं तत्सम तद्भव। शलाका शब्द का तद्भव रूप है, तो शलाका मेरे भाई एक तरह का तद्भव शब्द है। कौन सा तद्भव? तो में क्या तत्सम है, सॉरी शलाका तत्सम शब्द है, तो इसका तत्, ये तद्भव पूछ रहा है, इसका तद्भव क्या होगा, तो सलाई होगा, ऑप्शन नंबर बी ये हो जाएगा। तो इसमें और शलाका दिया है यहाँ सलाई ये वाला, तो इसमें ध्यान न जाइएगा, तो शलाका का तद्भव ये सलाई होगा। बत्तीस में देखते हैं, बत्तीस में क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है। तो तद्भव कौन सा नहीं है मेरे भाई, तो देखिए धोती भी तद्भव है, धान भी तद्भव है, दाहिना भी तद्भव है। तो यहाँ पर हमारा बच रहा है एक, हम लोग आंख मूंद कर यही लगाएंगे, धैर्य। धैर्य मेरे भाई एक तरह का तत्सम शब्द है, तो इसका तद्भव आप पूछेंगे सर इसका तद्भव क्या होगा, तो इसका तद्भव धीरज हो जाएगा। आगे देखें हम लोग बत्तीस तैंतीस में, तैंतीस में क्या पूछा जा रहा है कि तद्भव और उसके तत्सम कौन सा मेल गलत है। तो तीन सही हैं, एक जोड़ा गलत है, उसी गलत वाले को हमें पकड़ना है, क्या क्या गलती है, कहाँ गलती है, कैसा गलती है। देखें लौंग, लौंग तद्भव है, इसका तत्सम लवंग बिल्कुल सही। डाइन डाकिनी ये भी सही है। आयुषु आदेश ये भी सही है, एक तरफ यहाँ तद्भव दूसरी तरफ तत्सम। तो यहाँ मेरे भाई तीखा दिया है, तीखा का तीसा दे दिया, ये गलत है, तीखा का तीक्ष्ण होगा।
जहाँ ये ख शब्द आता है ज़्यादातर वहाँ ये छ से छतरी वाला आप लगा दीजिएगा तत्सम में, तो आप देखेंगे जहाँ छतरी रहेगा ज़्यादातर वही सही हो जाते हैं। अगर आपसे तीता पूछा रहता, तीता, तब यहाँ पर आप तिक्त लगा देते, तिक आधा क त, तिक्त हो जाता। तो लेकिन यहाँ तीखा था तो इसका तीक्ष्ण क्या होगा, तीक्ष्ण मतलब तिक्त, तीक्ष्ण, तीक्ष्ण हो जाएगा। तो आगे बढ़े हम लोग, ये तैंतीसवां का फिलहाल हमारा उत्तर यही है, यही गलत था। चौंतीस में हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से किस युग्म में, किस जोड़े में तद्भव तत्सम का प्रयोग गलत हुआ है, यानी तत्सम तद्भव का प्रयोग नहीं हुआ है। तो देखें यहाँ पर मेरे भाई हमारा क्या है, आवा आपाक, ये भी एक तरफ तद्भव एक तरफ तत्सम सही है। अनाड़ी तद्भव, इसका अनारी ये भी सही है। उल्लू का उलूक ये भी सही है। गलत मेरे भाई ये बी है, यही होता है बी। क्यों गलत है साथियों, चौंतीसवां का हमारा प्रश्न ये क्यों गलत है पूछा जा रहा है चौंतीस वाले में, क्योंकि अनूठा का तत्सम अनुत्थ होता है, तो ये तो तद्भव हो गया, इसका तत्सम अनुत्थ ये हो जाएगा। आगे बढ़े हम लोग, यही गलत था। आगे बढ़ा जाए पैंतीस में, किस विकल्प के सभी शब्द तद्भव हैं, तो सभी के सभी शब्द तद्भव होने चाहिए, किस विकल्प में है, तो आप लोग देखेंगे यहाँ पर ये पैंतीस वाले में साथियों, गेंद, गुफा, कोना, ये शब्द ऐसे हैं, यहाँ सभी के सभी तद्भव हैं। अब यहाँ पर देखेंगे कुष्ठ तो तत्सम लग रहा है, ग्राम कैथा यहाँ पर हो गया तत्-, तद्भव गलत हो गया, मतलब तत्सम, यहाँ ये तत्सम हो गया। अब यहाँ भी ये तत्सम हो गया है, अब यहाँ भी ये तत्सम, तो सभी के सभी तद्भव इसी में है, ए में। आगे देखें छत्तीस में, नोचना, नोचना का तत्सम शब्द है, तो नोचना एक तरह का तद्भव शब्द है मेरे भाई, इसका आपसे तत्सम पूछा जा रहा है, तो नोचना का तत्सम मेरे भाई लुंचन होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यही। एक यहाँ लुंचन दिया है, ये लुंचन गलत है, तो यही सही है। आगे देखें सैंतीस में, पंसारी, पंसारी का तत्सम शब्द इनमें कौन सा है। पंसारी एक तरह का मेरे भाई तद्भव शब्द है, ये क्या है, ये तद्भव है, इसका तत्सम पूछा जा रहा है, तो तत्सम मेरे भाई पन्यशालिक होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ये। आगे देखा जाए अड़तीस में, तद्भव तत्सम की दृष्टि से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो फिर मेरे भाई एक युग्म गलत है, उसी गलत को आप पकड़ लीजिए, कौन सा। तो यहाँ पर हमारा साथियों पुजारी का पूजाकारी होगा, ये भी सही है, इसमें भी कोई फॉल्ट नहीं है। अब यहाँ देख रहे हैं पिटारा का पिटक होता है, पिटारी नहीं, तो क्या होगा पीटक, तो इसलिए यह गड़बड़ था, पिटारी की जगह पिटक होना चाहिए था। ऑप्शन बी में गड़बड़ी थी, फॉल्ट था। और जबकि पल्ला पल्लो पाना का प्रापड़, ये शब्द अपनी जगह पे सही थे, गलत इसी में था बी में। आगे देखा जाए थर्टी नाइन, परख। साथियों परख का तत्सम क्या होगा? परख एक प्रकार का तद्भव है, तो इसका परख का सही तत्सम, तो एक तरह का ये तो परख का मतलब सही तत्सम पूछा जा रहा है, तो परख भी कहीं प्रयोग कर दिया जाता है तत्सम में, लेकिन वो सही नहीं है, तो इसका सही तत्सम पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर क्या होता है? परीक्षा, ऑप्शन नंबर बी। आगे देखें चालीस में, देखें चालीसों में हमसे क्या पूछा जा रहा है साथियों, प्राघूर्ण। प्राघूर्ण का तद्भव शब्द है, तो प्राघूर्ण मेरे भाई तत्सम है, आप सबको पता है ये तत्सम शब्द है प्राघूर्ण, याद करिएगा। और इसका तद्भव आपसे पूछ रहा है, तो इसका तद्भव पाहुना होता है। पाहुना का मतलब मेरे भाई अतिथि होता है, अतिथि मतलब मेहमान। तो ये ऑप्शन नंबर सी हमारा उत्तर होगा। अब देखिए हमारा तद्भव तत्सम खत्म। अब हमारा आ रहा है साथियों यहाँ से मतलब शुद्ध वर्तनी वाले शब्द। तो यहाँ पर शुद्ध वर्तनी वाले में बहुत चैलेंजिंग होता है, बहुत ध्यान से समझना पड़ता है, क्योंकि यहाँ के जो होते हैं मेरे भाई शब्द, यहाँ से गलतियाँ ज़्यादा होती हैं स्टूडेंट की। क्यों? क्योंकि हल्की सी गलतियाँ दे देगा, वहाँ पर लगता है सही लेकिन सही नहीं रहता है। देखें क्या है इकतालीस में, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? शुद्ध पूछा जा रहा है साथियों, शुद्ध कौन सा है यहाँ पर? इकतालीस में एक तरह का यहाँ षटमास दिया है, ये तो शब्द ही गलत है। यहाँ पर षड्यंत्र ये दिया है मेरे भाई, ये षड्यंत्र गलत है। यहाँ षड्यंत्र में ऐसे यहाँ ड़ पे जो है हलंत होना चाहिए ऐसे, तब सही रहता है, ये भी गलत हो गया। अब यहाँ पर षठमुख यही सही है, ऑप्शन नंबर बी। ये षष्ठ मेरे भाई, षष्ठ जगह पे षष्ठ होना चाहिए था, तब सही रहता, तो इसका मतलब ये भी गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर बी केवल सत्य है वर्तनी के दृष्टि से। आगे देखें बयालीस, बयालीस में साथियों कह रहा है कि शुद्ध वर्तनी का शब्द छाटिए। क्या? शुद्ध वर्तनी का। तो मेरे भाई यहाँ विदोही दिया है, विदेही ये भी गलत, विदेही ये भी गलत। क्यों? क्योंकि मेरे भाई विदेह, विदेह आप सबको पता है कि सीता, माता सीता के जो पिता थे वो विदेह वंश से संबंधित थे, तो इसलिए उनको विदेह मतलब कहा जाता था और सीता जी को वैदेही। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये माता सीता के लिए प्रयोग किया जाता है, ये वैदेही, यही सही है। आगे देखें, मानव मात्र को गीता के महात्म से परिचित होना चाहिए। तो यहाँ मेरे भाई महात्म शब्द जो लिखा है ये गलत है। तो कह रहा है रेखांकित शब्द को शुद्ध करें, तो यही रेखांकित शब्द मेरे भाई महात्म नहीं होता, इसका जो सबसे शुद्ध रूप होता है साथियों, शुद्ध रूप इसका महात्म्य, ऑप्शन नंबर बी यही सही है। बाकी यहाँ पर सब गलत हैं, ये सबको भूल जाइए, याद इसी को रखना है, महात्म्य। आगे देखें चौवालीस में, निम्नलिखित में वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध हैं, मतलब वर्तनी, वर्तनी के दृष्टि से एक में गड़बड़ी है, अशुद्ध है, उसी को हमें बताना है। तो साथियों हमारे आंख के सामने किस तरह से धूल झोंक रहा है, देखें अध्याय भी सही है बिल्कुल, आजीविका भी सही है, अभ्यस्त भी सही है। कोई भी होगा अगर थोड़ा सा भी पढ़ा होगा, जानता होगा हिंदी के बारे में, उज्ज्वल जो है इसमें दो ठो ज ज रहता है, आधा ज दो ठो रहता है, यहाँ उज्ज्वल ऐसे लिखा जाता है। तो यहाँ एक ही आधा ज लगाया था, आधा ज ज में और जोड़ना चाहिए था, तब सही हो जाता। ऑप्शन नंबर सी हमारा यही गलत है। आगे देखें पैंतालीस में, पैंतालीस में साथियों देखें यहाँ पर कौन सा वर्तनी के दृष्टि से कौन सा शब्द वर्तनी के दृष्टि से सही है। तो मेरे भाई भगवत प्रेम, तो भगवत प्रेम यहाँ जो लिखा है बी वाले में, तो यहाँ त पे हलंत रहना चाहिए था, तब सही रहता, तो इसलिए यह गलत। ये जो शशिकांत लिखा है यहाँ पे जो ई का मात्रा ये छोटी रहनी चाहिए थी इधर से, इसलिए यह गलत हो गया। क्षत्रिय मेरे भाई इसमें भी छोटी ई रहना चाहिए था, इसलिए ये भी गलत हो गया। तो यहाँ पर सही केवल विद्यार्थीगण है, हालांकि कई जगह विद्यार्थीगण को ऐसे ही लिखा जाता है विद्यार्थीगण, तो लेकिन इन दोनों में ज़्यादातर सही इसी को माना जाता है। हालांकि ज़्यादातर आपको यही वाला देखने को मिलता है, लेकिन सही ये है ऑप्शन नंबर ए। आगे देखें छियालीस, छियालीस में कह रहा है साथियों कौन सा शब्द निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, किस वाक्य में गड़बड़ी है, अशुद्धि है, उसे पकड़ पकड़िए पहले। तो साथियों इसमें लिखा है मैंने अनेक पत्रकारों को प्रशिक्षित किया है। छियालीस वाले में यही सही है, छियालीस वाले में हमारा तो यही सही है, इसमें कोई गड़बड़ी कहीं से नहीं लग रहा है। बी वाले में जो लिखा है यही हमारा उत्तर होगा छियालीस का। बी वाले में क्यों गड़बड़ी है, सी में क्यों गड़बड़ी, इसको हम लोग देख लेते हैं। दक्षिण भारत में सूखे से भूखमरी की समस्या उत्पन्न हो गई है, तो यहाँ पर ये मतलब अशुद्ध पूछ रहा है ना, तो अशुद्ध में सॉरी मैंने गलत बता दिया आपको, यहाँ पर अशुद्ध पूछ रहा है, तो अशुद्ध मतलब ये तो सही है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, ये भी सही है अपनी जगह पे। दक्षिण भारत में सूखे से भूखमरी की समस्या उत्पन्न हो गई, ये भी सही है। किसानों में रोष यानी गुस्सा था, ये भी सही है। गड़बड़ी मेरे भाई यहाँ है, देखिए प्रेम करना तलवार पर चलने के समान है, तो मेरे भाई तलवार पर नहीं, तलवार की धार पर चलने पे सवाल है, मतलब होना चाहिए था, तो यहाँ तलवार की धार होना चाहिए था। प्रेम करना तलवार की धार पर चलने के समान है, तो इसलिए यह गलत हो गया। ऑप्शन डी उत्तर होगा। गलत पूछा तो हम लोगों ने गलत को बताया, यही गलत था। सैंतालीस में देखें विकल्पों में से कौन सा सही वाक्य, दिए गए विकल्पों में सही वाक्य को चुनना है। यहाँ पर चार सेंटेंस, चार वाक्य दिए गए हैं, इनमें से जो सही है उसी को आपको चुन लेना है। पहला अगर हम लोग पढ़ेंगे, यहाँ ए होना चाहिए, मिसप्रिंट दे दिया, तो यहाँ जो है ये मैंने आपसे प्रणाम किया, तो मेरे भाई आपसे नहीं, मैंने आपको प्रणाम किया, तो यहाँ आपको होना चाहिए था, इसकी जगह पे आपको, इसलिए यह गलत हो गया। मैंने आपको प्रणाम किया, ये भी गलत। मैंने आपको प्रणाम किया था, तो मैंने आपको प्रणाम किया, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर यही सत्य है सैंतालीस वाले में। अब देखें हम लोग अड़तालीस में क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है। तो चार सेंटेंस में जो शुद्ध वाक्य है उन्हीं को हमें बताना है। मैंने पार्टी में आठ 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 दस रसगुल्ले खाया, तो मेरे भाई यहाँ पर देखने में तो सही लग रहा है, लेकिन यहाँ फॉल्ट कहाँ है, हमें फॉल्ट देखें यहाँ, जब मैंने आठ दस रसगुल्ले खाया तो खाया नहीं खाए होना चाहिए था, ये वाला खाए, तो ऐसे, इसलिए ये गलत हो गया। अब हमें शुद्ध को पकड़ना है। प्रेम का मूल्य आंका नहीं जा सकता, यस मेरे भाई प्रेम आंका जाता है, नापा नहीं जाता, यही सही है ऑप्शन नंबर बी में। और देखें सी में क्या गड़बड़ी है, इतने में हल्की सी हवा का एक झोंका आया, तो मेरे भाई हल्की सी नहीं हल्का सा होना चाहिए ये हवा में यहाँ, तो यहाँ जब यहाँ लगाया भी है आया, जब आया है तो हल्की सी हल्का सा होना चाहिए था, तो इसलिए यह गलत। प्रत्येक श्रमिक को दो दो रुपये मिले, तो यहाँ श्रमिकों दे दिया है मेरे भाई, जब यहाँ प्रत्येक लगा दिया तो यहाँ श्रमिक जो होता है वो सिंगुलर में आ जाएगा, तो इसलिए यह सिंगुलर श्रमिक होना चाहिए था, श्रमिकों नहीं, तो ये भी गलत। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा केवल सत्य है।
देखें हम लोग अब 49 में क्या पूछ रहा है हमसे, निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध है, तो नीचे दिए गए वाक्यों में एक ही शुद्ध है, उसे पकड़ना है हमें। तो देखें, चरखा कातना चाहिए, तो मेरे भाई चरखा चलाया जाता है, सूत काता जाता है, तो यहाँ पर यह कातना नहीं लिखना चाहिए था, यह गलत हो गया। उसने मुक्त हस्त से धन लुटाया, तो यहाँ मेरे भाई जब धन लुटाना आता है, मुक्त हस्त से धन लुटाना या मुक्त कंठ से बड़ाई करना, इन सब में से नहीं लगता है, वो से ऑटोमेटिक उसमें रहता है। तो उसने मुक्त हस्त धन लुटाया ऐसे ही रहा है। कोई आपकी बड़ाई कर रहा है तो उसने मुक्त कंठ बड़ाई किया, तो ऐसे ही होता है, वहाँ से नहीं लगता है, तो इसलिए ये भी गलत, ये भी गलत। हमारे यहाँ तरुण नवयुवकों की शिक्षा का अच्छा प्रबंधन है। मेरे भाई जब नवयुवक आप लगा दिए, तरुण लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, ये भी गलत हो गया। तो बचा हमारा डी, यही सत्य है, मुझसे यह काम संभव नहीं है, तो यही सही है, ऑप्शन नंबर डी हमारा उत्तर होगा। पचास में देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अशुद्ध है, सेंटेंस में कौन गलत है वही हमें बता देना है। तो साथियों हम लोग पहला पढ़ते हैं, मेरे घर के सामने एक फूल की दुकान है। तो देखने में हमें पता नहीं चल रहा है सर इसमें गड़बड़ी क्या है, इसी में गड़बड़ी छुपी हुई है, क्या है देखें, उत्तर तो हमारा यही होगा, ऑप्शन नंबर ए यही गलत है। मेरे घर के सामने एक फूल की दुकान है, मेरे भाई एक जो है ना दुकान के पहले रहना चाहिए, मेरे घर के पास फूल की एक दुकान है, तो यहाँ ये होना चाहिए था, इसलिए यह गड़बड़ है। बाकी सब ये अपनी जगह पे सही है। मेरा नाम मनमोहन है, मैं घर जा रहा हूँ, वह विद्यालय जाना चाहता है, ये सब सही है, गलत केवल ए था। आगे देखें इक्यावन में, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है। अब देखें हमारा इक्यावन से साठ तक जो विशेष विशेषण आ गया, तो हम सबको पता है विशेष जिसकी विशेषता बताई जाती है वो विशेष होते हैं, और जो शब्द किसी संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वो विशेषण होते हैं। जैसे गाय काली है, तो गाय यहाँ गाय के बारे में बताया जा रहा है गाय काली है, तो गाय गाय यहाँ विशेष हो जाएगी। ये चीज़ याद रखिएगा, मैं तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा जानकारी के लिए बता दे रहा हूँ। और गाय काली है तो काली शब्द ये होगा विशेषण हो जाएगा, क्योंकि काला ही गाय की विशेषता बता रही है, विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण होते हैं, तो यहाँ याद रखिएगा। चले हम लोग देखते हैं इक्यावन, कौन सा शब्द विशेषण नहीं है। तो मेरे भाई विशेषण यहाँ पर देखें, उच्चारित ये भी जो है विशेषण है, उच्चारणीय और औच्चारणिक, ये सब उच्चारण से बने हुए शब्द हैं। ये सब जो है ये विशेषण जो है ये यहाँ पर विशेषण है, लेकिन ये उच्चारण विशेषण नहीं है, ये मूल शब्द है।
आगे देखें, चेक करने के कई तरीके होते हैं। आप सेंटेंस में किसी के फिट करके देखिए वहाँ फिट हो रहा है कि नहीं, या तो जो मूल शब्द मैंने बताया, ये मूल जो होते हैं वो विशे-, विशेष से होते हैं, और मूल शब्द से जो मॉडिफाइड होके बनते हैं वो विशेषण होते हैं। हालांकि ये हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता, लेकिन ज़्यादातर काम कर जाता है। आगे देखें बावन में, बावन में साथियों कह रहा है इसमें, उसने निंदनीय कार्य किया जिससे चारित्रिक तिरस्कार भी हो गया, इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण शब्द है। तो साथियों इस प्रश्न को लेकर बहुत कंफ्यूजन है, अलग-अलग किताबों में इसका अलग-अलग दिया है। तो हालांकि बहुत परिश्रम देखने के बाद यहाँ ये लगा कि इसमें पूछ रहा है कौन सा प्रयुक्त इस वाक्य में प्रयुक्त विशेषण शब्द नहीं है, तो यहाँ नहीं होना चाहिए था। तो क्योंकि विशेषण ये भी है, निंदनीय, चारित्रिक भी है, ये तिरस्कार विशेष है, यह विशेषण नहीं है। तो फिलहाल आपका क्या है, आप क्या पढ़े हैं, अगर आपके बारे में इसमें कुछ सुझाव हो तो आप कमेंट में बताइएगा। फिलहाल हम लोग चलते हैं तिरेपन, तिरपन पे। देखें निम्नलिखित में से कौन सा शब्द युग्म गुणवाचक विशेषण नहीं है। तो गुणवाचक विशेषण मेरे भाई, तो यहाँ पर कौन सा है, देखिए प्राचीन, ये भी एक गुण के बारे में बता रहा है, ताज़ा, सुडौल, ये सब गुणवाचक विशेषण है। यहाँ जो पाव है मेरे भाई, पाव जैसे हम लोग कहते हैं एक किलो, एक किलो में जैसे चार पाव होते हैं ना, तो उस, उस वाले पाव की बात कर रहा है। यह अपूर्ण बोधक मात्रात्मक के बारे में बात कर रहा है, तो अपूर्ण बोधक विशेषण हो जाएगा। जैसे कोई भिन्न के रूप में होती है या बटे के मतलब पॉइंट में होती है, तो उसे हम लोग ये अपूर्ण बोधक विशेषण बोला जाता है। आगे देखें, फिलहाल मैंने बताया ना, तो गुणवाचक विशेषण नहीं है तो यही नहीं है। चौवन में देखते हैं, निम्नलिखित में निश्चित परिणाम बोधक विशेषण का शब्द चयन करें। तो यहाँ देखिए दिखा है मेरे भाई, निश्चित परिमाण बोधक विशेषण को बताना है। तो यहाँ जितने भी शब्द दिए हुए हैं सब के सब परिमाण बोधक शब्द हैं, लेकिन जब ये दे दिया निश्चित को बताना है, डेफिनेट होने चाहिए वो। तो यहाँ पर देखें दो गज, क्योंकि दो गज, दो रुपया, दो किलोमीटर, ये निश्चित चीज़ें हैं, इसमें कोई दुविधा मतलब अनिश्चितता नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सत्य होगा। जबकि यहाँ देखेंगे पूरा धन, कितना धन है ये कोई क्लियर नहीं है, तो ये निश्चित नहीं हो सकता। दो दो, किसका दो दो, तो ये जो है दो दो के आगे क्या, तो ये भी निश्चित नहीं हो रहा है। बहुत आनंद, कितना आनंद ये भी नहीं पता चल रहा है, तो ये भी डेफिनेट नहीं है, तो डेफिनेट केवल ए है। आगे देखें पचपन में, एक विशेषण शब्द नहीं है, तो विशेषण नहीं यानी विशेषता बताने वाले शब्द जो नहीं है उसी को पकड़ना है हमें। तो देखिए मेरे भाई, यहाँ लजीला लाज से बना है, लाडला ये भी है, लापता ये शब्द विशेषण है, लेकिन विशेषण कौन सा नहीं है, तो लांछन ये भी यही जो है केवल विशेषण नहीं है, बाकी सब विशेषण है यहाँ। आगे देखें छप्पन में, छप्पन में क्या कह रहा है साथी, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द मूल रूप से विशेषण है। तो मूल रूप से विशेषण के बारे में बात कर रहा है मेरे भाई। पतला, जैसे हम लोग कहते हैं ना सेंटेंस में अगर फिट करें इसको, पतला आदमी जा रहा है, तो ये पतला जो है आदमी की विशेषता बता दे रहा है, जबकि इन सबको हम फिट करेंगे किसी सेंटेंस में तो फिट न होंगे। ये एक चेक करने का एक अच्छा माध्यम होता है। तो ऑप्शन नंबर ए, मैंने बताया दो तरह का बताया, एक सेंटेंस में फिट करके आप पता लगा सकते हैं, एक मूल और गौण को देख करके। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा ये, ये जो मूल शब्द से रूप से विशेषण है, मूल रूप से। आगे देखें सत्तावन, सत्तावन में क्या है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में उत्तमावस्था, उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण है। उत्तमावस्था मेरे मेरे भाई वैसे अवस्था तीन होते हैं, एक जो होता है मूलावस्था और दूसरा होता है जो है मतलब उसके जो मतलब एक जिसे हम लोग कहते हैं ना कि जैसे एक होता है गुड होता है इंग्लिश में, और एक होता है और जैसे गुड हो गया और वेरी गुड हो गया और बेस्ट हो गया। तो ऐसे ही इसमें भी होता है मूलावस्था, उत्तमावस्था और मतलब इसमें और तरह न्यून न्यूनतम अवस्था, तो मतलब जो मिडल क्लास के होते हैं। तो इसमें उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण के बारे में बात कर रहा है। तो उत्तमावस्था यानी एक मतलब सबसे टॉप पर जो होता है। तो इसमें परम आनंद, परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र है। तो देखें यही उत्तमावस्था है, मध्यमावस्था नहीं है। तो मैंने बताया तीन होते हैं, मूल अवस्था, मध्यम अवस्था और उत्तमावस्था। तो उत्तमावस्था में यही है, यानी सबसे बेस्ट जो होता है वो उत्तमा में आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए सत्य है और इन सब में उत्तमावस्था आपको नहीं मिलेगा। आगे देखें अट्ठावन में, न्यूनतम, न्यूनतम विशेषण कौन सी अवस्था है। तो मेरे भाई ये भी एकदम टॉप की बात कर रहा है उत्तमावस्था की, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उत्तमावस्था। न्यूनतर बोला होता तब वो जो है उत्तरावस्था हो जाता, यानी मध्यम अवस्था वाला। मूलावस्था न्यून होता, मूलावस्था में न्यून, न्यून से ये बना है, और उत्तमा उत्तरावस्था में ये न्यूनतर होता।
तो इसमें उत्तमावस्था पूछा है तो न्यूनतम। 59 निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य विशेषण युक्त है, यानी किस वाक्य में विशेषण प्रयोग किया गया है उसी को बताएंगे। आप सब लोग अगर नीचे से मैं पढ़ता चलूं, क्षमा के, क्षमा से भी सुख मिलता है, इसमें कोई भी ऐसा शब्द नहीं है जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताए, ये भी नहीं है। सही शिक्षा शास्त्रों में है, इसमें भी कोई विशेषण बताने, विशेषता बताने वाला शब्द नहीं है। सुख साहित्य पढ़ने में मिलता है, इसमें भी नहीं है। ऑप्शन नंबर ए में अगर आप लोग गौर करेंगे तो सामुदायिक शौचालय नहीं है, वहाँ सामुदायिक शौचालय नहीं है। कैसा शौचालय? सामुदायिक। यही सामुदायिक मेरे भाई शौचालय की ये विशेषता बता रहा है। कैसा शौचालय? सामुदायिक शौचालय, यही विशेषण का कार्य कर रहा है। साठ और अंतिम प्रश्न देखते हैं हमारी ये घटना चक्र की आज की जो लास्ट प्रैक्टिस सेट है, सातवीं जो है, लास्ट नहीं कह सकते, इसके बाद भी तीन है, तो सात सातवीं प्रैक्टिस सेट का ये लास्ट प्रश्न है, सातवां सामान्य हिंदी का। तो इसमें विशेष विशेषण की दृष्टि से सही युग्म कौन सा नहीं है उसे बताना है। तो देखें, ज्ञान ज्ञानी विशेष विशेषण सही है, क्षुधा क्षुधित, क्षुधा और क्षुधित ये भी सही है विशेष विशेषण, शिव शैव ये भी सही है। यहाँ गलती मेरे भाई यहाँ है, हवा विशेष है, इसका विशेषण बताना हो तो हवाई, हवाई हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यही गलत था, बाकी सब सही है अपनी जगह पे। तो साथियों आज हम लोग ये अपनी प्रैक्टिस सेट सामान्य हिंदी घटना चक्र की ये जो प्रैक्टिस सेट थी सातवीं कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद जो हमारी प्रैक्टिस सेट होगी घटना चक्र की सामान्य हिंदी के लिए वो आठवीं प्रैक्टिस सेट होगी। तब तक हम लोग मिलते हैं अब अगले वीडियो में अगले प्रैक्टिस सेट में। तब तक के लिए नमस्कार।